Hello friends, welcome to my YouTube channel magical think पर। आज की इस वीडियो में हम RO ARO समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी के लिए Uttarakhand जीके के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों के बारे में डिस्कशन करेंगे। जो हमारा 19 तारीख को हमारा एनवायरनमेंट सुपरवाइजर का एग्जाम हुआ, उसमें से हमारे चैनल में काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन आ रखे थे। हमारा Uttarakhand जीके से आ रखे थे और केमिस्ट्री में आ रखे थे, बायोलॉजी में आ रखे थे, कंप्यूटर में आ रखे थे और चंद्रयान से आ रखे थे। आशा करता हूँ आप लोगों का पेपर अच्छा गया होगा। स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चन। मतलब जो भी क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा वो सारे क्वेश्चन हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग रहेंगे, कोई भी क्वेश्चन हमारा सिलेबस से बाहर नहीं रहेगा। स्टार्ट करते हैं आज के पहले क्वेश्चन के साथ। प्राचीन शैल चित्रों वाली लाखों गुफा स्थित है। ऑप्शन नंबर ए चमोली जिले में, ऑप्शन नंबर बी नैनीताल जिले में, ऑप्शन नंबर सी हरिद्वार जिले में, ऑप्शन नंबर डी अल्मोड़ा जिले में। तो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अल्मोड़ा जिले में। जो हमारे लाखों गुफा की जो खोज हुई है उन्नीस सौ अड़सठ में हुई और इसके जो खोज करता है ये डॉक्टर महेश्वर प्रसाद जोशी है और ये हमारे अल्मोड़ा के सुयाल नदी के तट पर स्थित है। और जो हमें जो हमें यहाँ से शैल चित्र प्राप्त हुए वो मानव तथा पशुओं के शैल चित्र प्राप्त हुए, वो भी नृत्य करते हुए चित्र हमें यहाँ से मिले। क्वेश्चन नंबर टू, पांडुकेश्वर ताम्रपत्र किस भाषा में लिखी गई हैं? Option number A Pali, option number B Hindi, option number C Sanskrit, option number D Urdu. तो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number A Pali. Question number three, Mahabharat में गढ़वाल का वर्णन किस रूप में हुआ है? Option number A Arthakuru, option number B Vibhakti Kuru, option number C Uttar Kuru, option number D Nag Kuru. तो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number C Uttar Kuru. Question number four, Khatling हिमनद उद्गम स्थान है। ऑप्शन नंबर ए जलकुर नदी का, ऑप्शन नंबर बी भिलंगना नदी का, ऑप्शन नंबर सी पिलंगंगा नदी का, ऑप्शन नंबर डी बालगंगा नदी का। तो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी भिलंगना नदी का। क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित में से कौन सा पर्वत पदीय नगर नहीं है? Option number A Tanakpur, option number B Kotdwar, option number C Rudrapur, option number D Haridwar. तो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number C Rudrapur. Question number six, Muchkund गुफा कहाँ स्थित है? ऑप्शन नंबर ए बद्रीनाथ के पास, ऑप्शन नंबर बी केदारनाथ के पास, ऑप्शन नंबर सी यमुनोत्री के पास, ऑप्शन नंबर डी गंगोत्री के पास। तो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बद्रीनाथ के पास। जो हमारी मुचकुंद गुफा स्थित है वो हमारे बद्रीनाथ के पास स्थित है।
क्वेश्चन नंबर सेवन, Uttarakhand के किस मेले में मछली मारने की परंपरा है? ऑप्शन नंबर ए मौन मेला, ऑप्शन नंबर बी चैती मेला, ऑप्शन नंबर सी गेंदी मेला, ऑप्शन नंबर डी जोलजीवी मेला। तो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मौन मेला। जो मौन मेला होता है इसमें मछली मारने की परंपरा होती है और यह मेला हमारा अगलाड़ नदी से संबंधित है। जो परसों आ रखा था हमारा इन्वायरमेंट सुपरवाइजर में क्वेश्चन आ रखा था कि प्रसिद्ध मौन मेला का संबंध किस नदी से है, तो हमारे यही इसका राइट आंसर है हमारा अगलाड़ नदी से हमारा मौन मेले का संबंध है। क्वेश्चन नंबर एट, चौफुला क्या है? Option number A tehsil, option number B लोकवाद्य, ऑप्शन नंबर सी नृत्य, ऑप्शन नंबर डी पवित्र स्थल। तो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी नृत्य। जो हमारा चौफुला होता है ये एक नृत्य है। क्वेश्चन नंबर नाइन, जागड़ा पर्व किस जनजाति से संबंधित है? Option number A Boksa, option number B Tharu, option number C Raji, option number D Jaunsari. तो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी जौनसारी। जो जागड़ा पर्व है ये हमारे जौनसारी जनजाति से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर टेन, जो कि हमारा इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन होने वाला है, रामायण एवं महाभारत काल में Uttarakhand क्षेत्र को किस नाम से जाना जाता था? ऑप्शन नंबर ए हिमभूमि, ऑप्शन नंबर बी पवित्र भूमि, ऑप्शन नंबर सी देवभूमि, ऑप्शन नंबर डी किरात भूमि। तो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी किरात भूमि। परसों ही यह क्वेश्चन हमारा एनवायरनमेंट सुपरवाइजर में आ रखा था और लगभग सभी ने इसका आंसर देवभूमि किया था, जो कि गलत है। इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी किरात भूमि है। इसीलिए मैंने यह क्वेश्चन इस वीडियो में डाला जिससे आपको पता लगे कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। आशा करता हूँ आज की वीडियो आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी। ऐसे ही और वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। फिर मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।